Mathura Vrindavan में आपका स्वागत है। ये है बांके बिहारी मंदिर। जैसा कि आप देख सकते हैं, श्रद्धालुओं और भक्तजनों की भीड़ उमड़ पड़ी है और हम होली के थोड़ा पहले गए थे तो आप सोच ही सकते हैं कि होली के टाइम पे यहाँ क्या भयंकर एकदम सीन होते होंगे। और एक बात हम आपको शुरू में ही बता देते हैं कि Vrindavan आप जाएँ तो बंदर से बहुत सावधान रहें, क्योंकि बंदर आपकी मेन जो हाथ में दो तीन चीजें होती हैं उनको करेंगे टारगेट। सबसे पहली बात mobile phone, उसके बाद आपके चश्मे, और तीसरा अगर आप में से कोई हाथ में अपना पर्स या कोई छोटा मोटा बैग लेके घूम रहे हैं तो वो भी टारगेट कर सकते हैं। लेकिन हम बोलेंगे कि सबसे ज्यादा वो mobile phone और चश्मों को टारगेट करते हैं। बैग्स अगर आप अपनी पीठ पे या अपने अच्छे से स्लिंग करके रखेंगे तो वो जनरली सेफ रहते हैं। और अब ये देखिए, ये है निधि वन, जहाँ की तुलसी के पेड़ बोलते हैं रात में गोपियां बन जाती हैं और कृष्ण जी यहाँ हर रात प्रकट होते हैं। इसीलिए यहाँ शाम के बाद किसी के रहने की इजाजत नहीं है। कोई भी यहाँ पे रहेगा तो वो दिव्य एनर्जी, दिव्य ऊर्जा के कारण पागल हो जाएगा। तो इसीलिए हम बोलेंगे कि बांके बिहारी देख के पास में ही निधिवन है, वो भी आप देख सकते हैं। और जमुना जी का तट भी बिल्कुल बगल में है, तो वहां पे भी आप चाहें तो थोड़ा बोटिंग वोटिंग भी कर सकते हैं, लेकिन हमें वो उतना उचित नहीं लगा और हम बस अपना यहाँ ये जो मंदिरों की नगरी Vrindavan है वो घूम फिर के फिर हम आ गए अपने गोवर्धन के पास। शाम में हम प्रेम मंदिर और इस्कॉन टेम्पल भी गए थे, जो कि हम आपको अभी दिखाएंगे। लेकिन ये एक बहुत सुंदर हमारे होटल Bihari Nikunj Inn, जो कि एक्सेलेंट होटल है, उसके पास एक बहुत सुंदर साउथ इंडियन स्टाइल थोड़ा मुझे लगा, ये गोपुरम शायद इसको बोलते हैं इस स्टाइल को, इसमें ये कृष्ण जी का मंदिर बना हुआ है, तो काफी अच्छा लगा हमें इसको देख के भी। और ये देखिए, शाम में हम निकले अपना Vrindavan की मेन रोड पे, जहां पे प्रेम मंदिर और इस्कॉन टेम्पल दोनों हार्डली आधे किलोमीटर की दूरी के हैं एक दूसरे के। ये है प्रेम मंदिर। अंदर यहाँ न बैग न फोन न कुछ you know allowed है, तो आपको आ, या तो अपने होटल में ही ये चीजें छोड़ के आनी चाहिए, या फिर वहां पे जो लॉकर रूम या फिर जो दुकानें वगैरह है वहां पे आपको अरेंजमेंट करना पड़ेगा अपना सामान रखने का। प्रेम मंदिर अंदर से बहुत ही अद्भुत है, शायद इसीलिए वहां mobile phone ले जाने देना नहीं चाहते हैं, क्योंकि काफी अच्छे डायोरामाज मतलब दृश्य पेंट किए हुए हैं और सजाया हुआ है, और बहुत ही अच्छा कृष्ण जी का लाइफ उनकी आ, सारी गाथा को वहाँ पे दिखाया गया है, दर्शाया गया है। तो प्रेम मंदिर काफ़ी अनोखा और काफ़ी सुंदर, जैसा कि आप देख सकते हैं बाहर से अंदर से और भी ज़्यादा सुंदर है एंड मस्ट विजिट है। यहाँ की भीड़ से आप ध्यान रखिएगा। और ये हमारे होटल Bihari Nikunj Inn में I love Vrindavan लिखा हुआ था और हम बहुत ही लकी थे कि उसी दिन <laughs> Manchester United ने एवर्टन को दो गोल से हरा दिया। और ये आई हमारी बिटिया अपना वॉइस ओवर कंट्रीब्यूट करने के लिए। और ये देखिए, अगले दिन हम गए Vrindavan के दूसरे छोर पे और ये काफ़ी अच्छा एक केशी घाट इसको बोलते हैं। यहाँ पे भी बोट्स लगी हुई थी, लेकिन हम थोड़ा जल्दी में थे तो इसीलिए हमने बस यहाँ पे एक अच्छा आ, हवा का थोड़ा मज़ा लिया और फिर हम निकल गए गोवर्धन की तरफ़। और गोवर्धन जाते हुए वो था माता वैष्णो देवी धाम, जो कि आपको बड़ा सा वैष्णो देवी का, दुर्गा जी का आ, आ, मूर्ति दिखा। और ये है राधा कुंड। तो राधा कुंड और श्याम कुंड जो है ये ठीक ठाक जगह है जाने के लिए, लेकिन वहाँ पे हमने डुबकी नहीं लगाई क्योंकि ऑलरेडी काफ़ी लोग वहाँ डुबकी लगा रहे थे। और ये काफ़ी अच्छा सा एक सरोवर है, लेकिन इसको बंद किया गया है। शायद लाइट एंड साउंड शो वगैरह शुरू करेंगे फ्यूचर में। और ये है गोवर्धन पर्वत। तो गोवर्धन पर्वत की तरफ़ जाते हुए आपको राधा कुंड और श्याम कुंड दोनों मिल जाएँगे, थोड़ी ऑपोजिट दिशा में। और आप लोकल्स के झांसे में मत आइएगा, कोशिश करिएगा कि अपनी गाड़ी से ही आप ये जगह भी घूम लें, क्योंकि होता क्या है कि वो लोग बाहर की गाड़ी देख के उसको पार्किंग में लगवा लेते हैं और फिर आपको व्यर्थ में और फिर ले जाते हैं आपको मथुरा। ये है मथुरा के पास की यमुना नदी। यमुना नदी को हमने बोट के द्वारा ट्रैवल किया और हम गए एक जगह जो हमारा होटल था उसके पास से हम गए कहाँ? द्वारकाधीश मंदिर। रास्ते में ही हमने विश्राम घाट भी क्रॉस किया, जो कि अभी हम आपको उसका नज़ारा दिखाएँगे थोड़ा दूर से ही जूम करके। और अद्वित्या इस समय तक सो चुकी थी, थोड़ा पावर नैप ले रही थी और द्वारकाधीश मंदिर के पास वो जग गई थी। एज यूजुअल अपना थोड़ा सा में रिचार्ज हो जाती है थाउज़ेंड परसेंट बैटरी। ये देखिए, ये है विश्राम घाट के दृश्य। वहाँ पे लोग अपनी आरती दे रहे हैं शाम की और दिए यमुना नदी में छोड़ रहे हैं। अब देखिए, प्राकृतिक चीजें अगर आप यमुना नदी में प्रवाहित करें तो ठीक भी है, लेकिन कोशिश करना चाहिए आपको जीरो इम्पैक्ट टूरिज्म करने का, जिसका मतलब है कि प्लास्टिक और नॉन बायोडिग्रेडेबल डिग्रेडेबल चीजें और कूड़ा करकट प्लीज फैलाइए मत। और कोशिश करिए कि जैसा आपने इस जगह को आ, पाया था उससे बेहतर उस जगह को छोड़ के जाएँ। और इसी के साथ हम देखेंगे कि किस तरीके से विश्राम घाट पे, जैसा कि मैंने बोला था, दिए भी जलाए जाते हैं, आरती भी की जाती है शाम में, और द्वारकाधीश टेंपल का जो एंट्री है वो सात बजे बंद हो जाता है। तो इसीलिए कोशिश करें कि सात बजे के बहुत पहले आप वहाँ पहुँच जाएँ। वैसे द्वारकाधीश मंदिर में एक चक्कर मारने का टाइम आपके पास करीब 10-15 मिनट एनफ होना चाहिए। ये है द्वारकाधीश मंदिर के अंदर का नज़ारा। मैं खड़ा था अद्वित्या के साथ और उसी के हाथ में था फ़ोन, इसीलिए माफ़ करिएगा हमारी वीडियोग्राफी को। एंड ये जैसा कि आप देख सकते हैं बहुत ही रंग बिरंगा और बहुत ही अच्छा एकदम रेनोवेट हुआ हुआ मंदिर है। जैसा कि वो नीले प्लास्टिक्स को आप देख सकते हैं, ये देखिए ये पिलर्स जो हैं ये नीले प्लास्टिक्स में ढके हुए थे क्योंकि इनको रेनोवेट भी किया जा रहा है। और बहुत ही अच्छी बात है क्योंकि अपनी संस्कृति को और अपने कल्चर को मेंटेन करना भी उतना ही ज़रूरी है जितना उसको प्रमोट करना ज़रूरी है। तो चलिए इसी बात के द्वारकाधीश के दृश्य के बाद हम निकले बाहर। बाहर पूरा ही एकदम मार्केट भरा हुआ है और उसको मार्केट को देखने के लिए आपको चाहिए चार आंखें भाई साहब, क्योंकि बहुत ही खचाखच मार्केट भरी हुई है। कृष्ण के दर्शनार्थियों के लिए बहुत सारी चीज़ें हैं खरीदने को एंड बहुत लोकल हैंडीक्राफ्ट्स वगैरह भी हैं। और ये हमारी बिटिया कोशिश कर रही है कि वो हमसे जाने बिना हमारा लैपटॉप छूते रहे। लेकिन अब हम पहुंच चुके हैं मेन जगह पे, जो कि है जन्मभूमि। तो जन्मभूमि जो है वहां पे कृष्ण जिस कारागार में जन्म लिए थे वहां की जगह को बहुत ही सुंदर, बहुत ही मॉडर्न और बहुत ही अद्भुत तरीके से एकदम आ, क्या बोले मतलब डेवलप किया हुआ है। और हमें तो बहुत ही बढ़िया लगा। बाहर जो मार्केट है वहाँ पे कोई व्हीकल अलाउड नहीं है और उसके कारण जन्मभूमि काफ़ी बची हुई है शोर शराबे से, ट्रैफिक से। और ये देखिए, ये है श्री कृष्ण जन्मभूमि का एंट्री गेट। तो यहाँ पे भी कुछ अंदर ले जाना अलाउड नहीं है, लेकिन साइड में क्लोक रूम जैसे दो दोनों तरफ बने हुए हैं, जहाँ पे आप अपने बैग जमा कर सकते हैं और जहाँ पे आपको अपना सामान छोड़ना होता है और आपको टोकन मिलता है। बहुत ही आई थिंक दस रुपए का था वो टोकन एंड काफ़ी रीजनेबल है सारा Mathura Vrindavan. मुझे उतना कोई ऐसा नहीं लगा कि मुझे चीट किया जा रहा है या फिर ज़्यादा पैसे लिए जा रहे हैं। हाँ, ये ज़रूर बोलूँगा कि आपको out of the ordinary, out of reason कहीं कुछ प्रेशर में आके नहीं कमिट करना चाहिए। तो चलिए इसी के साथ ये था हमारा Mathura Vrindavan का ट्रिप। आशा है आपको पसंद आया। Smash that sub button for awesomax fun और हमारे बाकी ट्रैवल व्लॉग्स चेकआउट करना मत भूलिएगा। धन्यवाद देखने के लिए। नमस्कार।
ये है I love Mathura Vrindavan.